दोस्तों, आप सबको पता है कि 2020 में जो नई शिक्षा नीति आई उसके तहत 10 प्लस टू का सिस्टम हटा करके अब 5 plus three plus three plus four का सिस्टम लाया गया है। और इसमें एक नई व्यवस्था है कि टेंथ का अब बोर्ड एग्जाम नहीं होगा, यानी कि डायरेक्ट आठवां के बाद अब जो है वो ट्वेल्व का बोर्ड एग्जाम होगा। तो इस व्यवस्था से, नई व्यवस्था से बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हैं कि उनको अगर 2024 में बोर्ड का एग्जाम देना है, उनको अगर 2025 में बोर्ड का एग्जाम देना है टेंथ का, तो ये टेंथ का बोर्ड एग्जाम 2024 में होगा कि नहीं होगा, 2025 में 10th board यानी मैट्रिक एग्जाम होगा कि नहीं होगा। तो इस वीडियो में आपका ये कंफ्यूजन बिल्कुल दूर होने वाला है। आपको इन दोनों सवालों का जवाब मिलने वाला है, 2024 में 10th board होगा कि नहीं होगा और 2025 में 10th board होगा कि नहीं होगा। पहली बात तो मैं आपको 2024 की बता दूं, 2024 में 10th board 100% होगा। क्यों होगा? क्योंकि इसके लिए अधिकतर राज्यों के बोर्ड जो होते हैं उन सारे बोर्ड्स ने रजिस्ट्रेशन करवा लिया है। अब रजिस्ट्रेशन करवा लिया है मतलब 2024 में टेंथ यानी मैट्रिक का एग्जाम होगा ही होगा। अब देखिए, ये जो नई व्यवस्था five plus three plus three plus four का है, इस व्यवस्था के तहत स्कूलों को डेवलप करने के लिए, शिक्षा प्रणाली को डेवलप करने के लिए हर राज्य के स्टेट बोर्ड को अभी समय लगने वाला है। उनका बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर कमजोर है, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो बदलने वाली हैं, तो इन सारे बदलावों में समय लगने वाला है। और इसलिए 2024 में तो 100% तय हो गया कि मैट्रिक यानी 10th board का एग्जाम होगा ही होगा। 2025 की अगर हम बात करें तो 2025 में भी अधिकतर राज्यों में बोर्ड एग्जाम होगा, 10th board का एग्जाम होगा। तो इसके पीछे कारण यह है कि 2025 तक भी जो अलग-अलग राज्यों के बोर्ड हैं वह बेसिक सुविधाएं जो हैं स्कूलों में बढ़ाने में सक्षम नहीं हो पाएंगे। बहुत बड़ी व्यवस्था होती है, उनको अपने बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर में बदलाव लाने हैं, कोर्स का स्ट्रक्चर चेंज करना है, तो इन सब में जो समय लगेगा उसकी वजह से 25 तक बोर्ड एग्जाम होंगे। और ये सारी चीजें डिपेंड करती हैं इस बात पर कि रजिस्ट्रेशन होता है कि नहीं होता है। तो 2024 के लिए अगर आपका रजिस्ट्रेशन हो गया है मतलब 24 में तो एग्जाम हो गई होगा। अगर 2025 के 10th board के लिए भी आपका रजिस्ट्रेशन हो गया है या फिर होने वाला है तो मानकर चलिए कि 2025 में भी 10th board exam होगा। अब यहां पर मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं। बिहार बोर्ड के जो छात्र हैं जो 2025 में 10th board यानी मैट्रिक का एग्जाम देने वाले हैं, उनका एग्जाम 25 में होगा। क्यों होगा? क्योंकि इसके लिए जो वार्षिक कैलेंडर बिहार बोर्ड ने जारी किया उस वार्षिक कैलेंडर में उसने स्पष्ट कह दिया है कि भाई 2025 के लिए रजिस्ट्रेशन हम करेंगे और रजिस्ट्रेशन करेंगे मतलब साफ है कि 2025 में मैट्रिक का एग्जाम भी होगा। तो 2025 तक मैट्रिक का एग्जाम अधिकतर राज्यों के बोर्ड में होगा। हाँ, उसके बाद 26, 27, 28 धीरे धीरे अलग अलग राज्यों में 10th board को खत्म करने की शुरुआत कर दी जाएगी और फिर डायरेक्ट जो 12 वाली व्यवस्था है यानी कि नई शिक्षा नीति 2020 वाली व्यवस्था है उसको लागू किया जाएगा। लेकिन ये दो साल 2024 और 2025 इन दोनों वर्षों में 10th board का, मैट्रिक बोर्ड का एग्जाम होना निश्चित है। लेकिन ये सब कुछ डिपेंड करता है इस बात पर कि आपके बोर्ड द्वारा आपका रजिस्ट्रेशन किया गया या नहीं किया गया, एग्जामिनेशन फॉर्म भरा गया या नहीं भरा गया। अगर ये सारी चीजें जिस समय पर हुआ करती थी अगर उस समय पर होती रही, यानी कि आपका रजिस्ट्रेशन भी करवाया गया, आपका फॉर्म भी भरवाया गया, मतलब यहां पर स्पष्ट हो जाएगा कि आपका एग्जाम 2024 में भी होगा, 25 में भी होगा। और रही बात अगर बिहार बोर्ड की हम बात करें तो बिहार बोर्ड के छात्रों को स्पष्ट हो जाना है कि 24 में भी 10th यानी मैट्रिक बोर्ड का एग्जाम होगा और 2025 में भी 10th यानी मैट्रिक बोर्ड का एग्जाम होगा। इसके बाद आने वाले समय में यह क्लियर होगा कि 26 से एग्जाम होगा कि नहीं होगा, इस पर अभी से कुछ कहना मुश्किल है, लेकिन 25 तक क्लियर है कि 10th board का एग्जाम 100% होगा। तो इसके अलावा भी अगर कोई आपके मन में सवाल है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं हम अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ।